दोस्तों, आपने ये तो सुना ही होगा कि किसी भी हैबिट को बनाने में या उसे छोड़ने में इक्कीस दिन लगते हैं, लेकिन क्या ये थ्योरी सच है या ये एक सिर्फ मिथ है? वेल, इसे समझने के लिए हमें डॉक्टर मैक्सवेल मॉल्ट्स के बारे में जानना होगा, तभी हम जान सकते हैं कि इक्कीस days rules exactly क्या है और कैसे हम इसे यूज कर सकते हैं अपने आप को और अपनी लाइफ को बेहतर बनाने के लिए। एक्चुअली दोस्तों, डॉक्टर मैक्सवेल मॉल्ट्स एक प्लास्टिक सर्जन थे जो अपने सभी पेशेंट्स में एक सिमिलर पैटर्न को नोटिस कर रहे थे। जब भी डॉक्टर वॉल्ट्स कोई ऑपरेशन करते थे, फॉर एग्जाम्पल किसी की नोज का ऑपरेशन, तो उन्होंने नोटिस करा कि अपनी नई नोज के साथ यूज टू होने में, अपने नए चेहरे को कंप्लीटली एक्सेप्ट करने में पेशेंट्स को अराउंड इक्कीस डेज का टाइम लगता था और ये हर पेशेंट के साथ सिमिलर था। सबको अपनी बॉडी में हुए चेंजेस के साथ कंफर्टेबल होने में इक्कीस डेज का टाइम लग रहा था। इन एक्सपीरियंसेस से डॉक्टर मैक्सवेल मॉल्ट्स ने खुद के बिहेवियर को भी नोटिस करना शुरू करा, जिससे उन्होंने नोटिस करा कि उन्हें खुद एक हैबिट फॉर्म करने में मिनिमम इक्कीस डेज का टाइम लग रहा था। फिर नाइनटीन सिक्सटीज़ में उन्होंने अपनी book psycho cybernetics में इस कोट को लिख के पब्लिश कर दिया, जो था किसी भी पुरानी मेंटल इमेज को भुलाने के लिए और नई को बनाने के लिए मिनिमम इक्कीस दिन लगते हैं। यहाँ मेंटल इमेज से मॉल्ट्स का मतलब हैबिट था, मगर टाइम के साथ ये कोट लोगों में फैलने लगा, जहां लोग मिनिमम वर्ड को भूल गए और सब जगह ये मिथ फैलने लगा कि किसी भी नई आदत को बनाने या उसे छोड़ने में सिर्फ इक्कीस दिन लगते हैं। बल्कि सच तो यह है कि डॉक्टर मैक्सवेल मॉल्ट्स ने कहा था कि मिनिमम यानी कम से कम इक्कीस दिन, ना कि सिर्फ इक्कीस दिन। और मैक्सवेल मॉल्ट्स की इस इक्कीस डेज की थ्योरी के पीछे एक बहुत बड़ा साइंटिफिक सीक्रेट है जिसे हम डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि इसे यूज करके आप आने वाले अगले लगभग इक्कीस दिनों में अपनी लाइफ चेंज कर सकते हो। Number one, change your self image. Author जब किसी की प्लास्टिक सर्जरी कर रहे थे, जैसे किसी के फेस में कुछ चेंजेस कर दिए जिससे वो पेशेंट और भी ज्यादा खूबसूरत हो जाता था, बट स्टिल कुछ पेशेंट्स किसी भी डिफरेंस को नहीं देख पा रहे थे क्योंकि उनका ये बिलीफ था कि वो अच्छे नहीं दिखते, यानी कि उनकी खुद के बारे में सेल्फ इमेज ही गलत थी। इसीलिए डॉक्टर चाहे कितना भी उनके फेस को चेंज करते, वो कभी खुद को पसंद नहीं कर पाते थे। अब ये चीज सिर्फ प्लास्टिक सर्जरी में लिमिटेड नहीं थी, बल्कि जब लोग कई बड़े गोल सेट करते थे, जैसे अपने सेल्स टारगेट को अचीव करना या एग्जाम्स में अच्छा स्कोर करना, लेकिन अगर उस पर्सन की सेल्फ इमेज उसके गोल से मैच नहीं होती थी, जहां वो खुद को एक लूजर समझता था, तो वो खुद को ये बिलीफ नहीं दिला पाता था कि वो उसे अचीव करने के लिए कैपेबल है। ये पेशेंट्स के अंदर एक सेल्फ डाउट क्रिएट करता था और ये डाउट उनके क्रिएटिव मैकेनिज्म से इंटरफेयर कर रहा था। इसीलिए दोस्तों, कई सारे लोग अपनी हैबिट्स को चेंज करने में बहुत बुरी तरह फेल हो जाते हैं। लोगों को लगता है कि सिर्फ इक्कीस दिनों के लिए एक चीज को कंसिस्टेंटली करते रहेंगे तो बाईसवें दिन वो ऑटोमेटिकली होने लगेगा, बट ये एक मिथ है। ऑथर कहते हैं इन इक्कीस दिनों में आपका सबसे पहला रियल टास्क है अपनी सेल्फ इमेज को अपग्रेड करना, तभी आप वो गोल अचीव कर पाओगे जो आप अचीव करना चाहते हो। Relaxation routine. अगर आपने कभी किसी हिप्नोटिस्ट को परफॉर्म करते हुए देखा है तो आप नोटिस करोगे कि वो अपने शो की स्टार्टिंग में लाइट्स को डिम कर देते हैं और अपनी ऑडियंस की बॉडी को रिलैक्स्ड करने की कोशिश करते हैं। उनका गोल यह होता है कि वो अपने सामने वाले पर्सन के माइंड को एक सजेस्टेबल स्टेट में ले आए, जहां आपका माइंड फ्री हो जाता है और किसी भी इंस्ट्रक्शन को अच्छे से फॉलो करने लगता है। क्योंकि हमारी बॉडी या माइंड में जो टेंशन होती है वो हमारे नर्वस सिस्टम के लिए एक सिग्नल की तरह काम करती है जो ये सिग्नल देती है कि हर न्यू इन्फॉर्मेशन को रिजेक्ट कर दो। इसीलिए जब आप स्ट्रेस या टेंशन में होते हो तो आप किसी भी चीज पर फोकस नहीं कर पाते, बट जब आप इस टेंशन को ही छोड़ देते हो आप पहले से ज्यादा ओपन हो जाते हो और हर न्यू इन्फॉर्मेशन को अच्छे से एक्सेप्ट करने लगते हो। इस रूटीन में ऑथर कहते हैं आप किसी कंफर्टेबल जगह बैठकर या लेटकर अपने आप को इमेजिन करो कि आप एक कंफर्टेबल बेड पर सीधे लेटे हुए हो, जहां आपके पैर कंक्रीट की तरह भारी हो गए हैं, और इमेजिन करो ये भारी भरकम पैर मैट्रेस में सिंक होते जा रहे हैं। सिमिलरली अपने हाथ और सर को भी ऐसे इमेजिन करो कि जैसे आपकी बॉडी कंक्रीट की बन गई हो और आप सॉफ्ट मैट्रेस में सिंक होते जा रहे हो। ये आपकी बॉडी को इमीडिएट रिलैक्स्ड कर देगा और सारी टेंशन रिलीज कर देगा, जो नेक्स्ट स्टेप के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको खुद को स्थिर बनाना होगा तभी आप कुछ कर पाओगे। Pick one thing you have been struggling with. अब उस एक चीज को पिक करो जिसको लेकर आप बहुत टाइम से स्ट्रगल कर रहे हो, और अब इमेजिन करो कि एक सुबह आप उठे और आपने देखा कि वो प्रॉब्लम या हैबिट खत्म हो चुकी है, आप उस पेन से फ्री हो चुके हो और आपको जो रिजल्ट मिला है वो आपकी एक्सपेक्टेशन से भी ज्यादा है। आपको नहीं पता कि ये कैसे हुआ, पर हो गया। नाउ इस मेंटल एक्सपीरियंस को और डिटेल बनाओ, हर डिटेल को अच्छे से नोटिस करो। इमेजिन आप एक बिजनेस बिल्ड करना चाहते हो और आप इसमें बहुत स्ट्रगल कर रहे हो, तो इमेजिन करो कि आप अपने ऑफिस में बैठे हुए हो, अपनी चेयर को फील करो, अपने डेस्क का कलर नोटिस करो, अपने लैपटॉप को देखो, अपने कपड़ों को इमेजिन करो, आपने क्या पहना हुआ है, आपकी टाई का कलर क्या है, अपनी कंप्यूटर स्क्रीन को नोटिस करो, उसमें आपकी सेल्स का ग्राफ कितना ऊपर जा रहा है, आपका प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है। आप अपने एक्सपीरियंस को जितना ज्यादा डिटेल बनाओगे आपके माइंड को वो उतना ज्यादा रियल लगने लगेगा। और साथ ही रिजल्ट्स के साथ ऑथर कहते हैं ये इमेजिन करो कि आप अपने गोल को अचीव करने के प्रोसेस में भी एक्सेल कर रहे हो। अगर आप डेली जिम जाने की हैबिट से स्ट्रगल कर रहे हो तो सुबह सुबह इमेजिन करो कि आप आज जिम जाओगे और अपनी एक्सरसाइजेस को एंजॉय कर रहे हो। आप वो पसीना फील कर सकते हो, वो पेन फील कर सकते हो और एक्सरसाइज करने के बाद आपको बहुत अच्छा फील हो रहा है। अगर आप सुबह जल्दी उठने की हैबिट से स्ट्रगल कर रहे हो तो रात में सोने से पहले इमेजिन करो कि आपका अलार्म सुबह बज रहा है, आप बहुत नींद में हो, आपका उठने का जरा भी मन नहीं कर रहा, पर आप बहुत हिम्मत करके उठ जाते हो और अपना मॉर्निंग रूटीन फॉलो करते हो। इसी तरह हर दिन इक्कीस दिनों के लिए रिलैक्सेशन रूटीन के बाद अपने गोल को विजुअलाइज करो। जिस हैबिट को आप क्रिएट करना चाहते हो उसके बारे में सोचो, उसके प्रोसेस के बारे में सोचो और उसे एंजॉय करो। Think of recent success. अब इसके बाद रिसेंटली आपने अभी जितनी भी सक्सेस एक्सपीरियंस करी है उनके बारे में सोचो। इसमें आपको उन सभी इंटेंशंस के बारे में सोचना है जिन्हें आपने सोचा और उन्हें पूरा भी करा। जैसे आपने रात को सोने से पहले सोचा था कि आप सुबह जल्दी उठेंगे और आप उठ भी गए। आपने सोचा था कि आप एक्सरसाइज करेंगे और आपने एक्सरसाइज कर भी ली। ऑथर कहते हैं आपकी सक्सेस कितनी बड़ी है ये मैटर नहीं करता, बल्कि उस सक्सेस को सोचकर जो पॉजिटिव और हैप्पी फीलिंग्स ट्रिगर होती हैं वो कितनी पावरफुल है। और जब आप इन स्मॉल सक्सेसेस के बारे में सोचते हो तो आप और भी ज्यादा कॉन्फिडेंट फील करते हो।
और साथ ही स्टेप टू में जब आप अपने गोल को इमेजिन कर रहे थे उसमें इन स्मॉल सक्सेस के कॉन्फिडेंस को ऐड करते हो, तो आप अपने नर्वस सिस्टम को ये बिलीव करा रहे हो कि आप इस गोल को अचीव करने के लिए कैपेबल हो। ऑथर कहते हैं आपको इक्कीस डेज तक कंसिस्टेंटली हर दिन इन तीन सिंपल स्टेप्स को फॉलो करना है और इक्कीस डेज के बाद आपका ब्रेन रीप्रोग्राम हो चुका होगा। इसके पास आपका हर एक गोल अचीव करने के लिए एक सेट स्ट्रेटजी होगी, जहां ये आपके सबकॉन्शियस माइंड का यूज करके आपके सभी गोल्स को अचीव करा देगा। Raising the standard for yourself. Co author Matt Furie ने इसी टेक्निक को स्टूडेंट्स के एक ग्रुप पर अप्लाई करा था, जहां बेसबॉल के स्टूडेंट्स बॉल को नब्बे माइल्स पर आवर की स्पीड से थ्रो करने में स्ट्रगल कर रहे थे, जहां मैट ने उन्हें इस थ्री स्टेप प्रोसेस को यूज करने के लिए कहा, जहां वो पहले तो खुद को रिलैक्स करके अपने इस गोल को सेट करते थे और इमेजिन करते थे कि वो नब्बे माइल्स पर आवर की स्पीड से बॉल को सक्सेसफुली थ्रो कर पा रहे हैं, और साथ ही वो उस मोमेंट को इमेजिन करते थे जब वो ऑलमोस्ट नब्बे माइल्स पर आवर की स्पीड को टच कर चुके थे, वो पहले से कितना बेटर परफॉर्म कर पा रहे थे। जिससे हुआ ये कि इक्कीस डेज बाद उनमें इंप्रूवमेंट दिखनी शुरू हो गई। स्टार्टिंग में अठारह स्टूडेंट्स ही नब्बे माइल्स की स्पीड से बॉल को थ्रो कर पा रहे थे, जो नंबर अठारह मंथ्स के बाद बढ़कर अट्ठानवे स्टूडेंट्स का हो गया। ऐसा क्यों हुआ? वेल, ऑथर कहते हैं हमारा ब्रेन रियल और इमेजिनरी एक्सपीरियंसेस में डिफरेंस नहीं बता पाता। जैसे कोई बुरी मेमोरी हमें सैड कर देती है और कोई भी अच्छी मेमोरी हमारे चेहरे पर स्माइल ले आती है। इसी का यूज करके आप अपने लिए एक फेक एक्सपीरियंस क्रिएट करते हो जो आपके ब्रेन के नर्वस सिस्टम को ट्रिगर कर देता है और आप उस एक्सपीरियंस को रियल वर्ल्ड में भी क्रिएट करना शुरू कर देते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सपोर्ट करो और हाँ, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि आप आने वाली वीडियोस मिस ना कर पाओ। Thank you for watching.